नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Tiwary classes में। आज के इस वीडियो में सुदर्शन द्वारा रचित एक बहुत ही महत्वपूर्ण कहानी हार की जीत, उसी का कथासार या सारांश को इस वीडियो में समझ लेंगे। किसी कहानी के कथासार को समझ लेने से उस कहानी से संबंधित जो भी प्रश्न परीक्षा में पूछे जाते हैं उसका उत्तर देना काफ़ी सहज हो जाता है। तो हार की जीत ये सुदर्शन की एक प्रसिद्ध कहानी है। इस कहानी में बाबा भारती नामक एक सज्जन है, वे साधु हैं और गांव से दूर मंदिर में रहते हैं। तो यहाँ पर बाबा भारती इस कहानी का प्रमुख नायक है। उन्हें किसी भी बात का लोभ नहीं है। सामान्यतः सज्जन लोगों को या फिर साधु लोगों को ऐसा ही होता है, उसे सांसारिक किसी भी चीज़ से अधिक लोभ नहीं होता है। उसके पास सुल्तान नामक एक घोड़े के सिवाय अन्य कोई भी संपत्ति नहीं है। वे उस घोड़े से बहुत प्रेम करते हैं, अर्थात बाकी चीज़ों से उन्हें कोई लोभ तो था नहीं, लेकिन उनके पास सुल्तान नामक एक घोड़ा है जिससे वो बहुत अधिक प्रेम करते थे। ये घोड़ा ही उनके जीवन में उत्साह, उमंग और आनंद का कारण बना हुआ है। लेकिन बहुत ही जल्द उनके इस खुशहाल जीवन को एक दुर्जन की नज़र लग जाती है और उसका नाम डाकू खड़क सिंह है। डाकू खड़क सिंह को जो भी चीज़ पसंद आ जाती है उसे वह किसी भी कीमत में हासिल करना चाहता है। इस बार उसने बाबा भारती के पास जो सुंदर और बलवान घोड़ा है उसकी काफ़ी तारीफ लोगों से सुनी तो वह घोड़े को देखने के लिए अधीर हो गया। एक दिन वह घोड़ा देखने बाबा के पास आ गया। बाबा ने अन्य लोगों की ही तरह उसे भी अपना घोड़ा दिखाया और घोड़े की प्रशंसा भी की। घोड़े को देखकर और उसका प्रशंसा सुनकर खड़क सिंह बहुत व्यथित हुआ और उसने बाबा को घोड़ा चुराने की धमकी दे डाली, है ना। खड़क सिंह को जो भी चीज़ पसंद आता था वो उसे हासिल करना चाहता था। तो जब बाबा भारती के पास इतना सुंदर घोड़ा देखा तो उसे बहुत दुख हुआ। उसे लगा कि ऐसा घोड़ा तो मेरे पास होना चाहिए, ये साधु संत के पास ऐसे घोड़े से क्या काम। तो वो सोच लिया कि क्या करेंगे, इस घोड़ा को तो हम चुराएंगे ही। और वो बाबा भारती को जाते वक्त बोल भी दिया कि बाबा जो भी हो ये घोड़ा मैं आपके पास रहने नहीं दूंगा।
तो इस बात से बाबा बहुत भयभीत हो गए और रात रात भर जाग कर अपने घोड़े की रखवाली करने लगे। अर्थात रात को अब वो सो भी नहीं पाते थे। वो अस्तबल के पास ही क्या करते थे, सिर्फ रखवाली करते रहते थे कि कहीं वो चुराने ना आ जाए। लेकिन बहुत दिन बीत गए, कोई चोर नहीं आया। तो बाबा कुछ बेफिक्र हो गए, है ना। लेकिन एक दिन बाबा धोखा खा गए। उनका सर्वप्रिय घोड़ा दिन दहाड़े ही चोरी हो गया। हुआ यूं कि बाबा शाम को घोड़े की पीठ पर बैठकर सैर करने बाहर निकल पड़े। घोड़ा सुल्तान विद्युत गति से दौड़ रहा था और बाबा भारती फूले नहीं समा रहे थे। उनके चेहरे पर चमक, हृदय में आनंद और शरीर में जोश था। ऐसे में उनसे किसी दुर्बल ने सहायता की अपील की। उस अपाहिज को तीन मील दूर पड़ोसी गांव में जाना था। तो बाबा भारती ने अपने साधु धर्म का पालन करते हुए उस अपाहिज को घोड़े पर बिठाया और खुद नीचे उतरे। यहाँ पर खड़ग सिंह ही अपाहिज बनकर मदद मांगा और उस घोड़े पर बैठ गया और बाबा भारती नीचे उतर गए। यहीं बाबा भारती से बड़ी भूल हो गई, क्योंकि उस अपाहिज के रूप में कोई और नहीं बल्कि स्वयं डाकू खड़ग सिंह बहुरूपिया बनकर आया था। बाबा के हाथ से उसने घोड़े की लगाम छीन लिया और इस बात को बाबा भारती अब अच्छी तरह समझ गए थे कि मुझसे क्या हो गया, बहुत बड़ा धोखा हो गया। उन्होंने केवल इतना कहा कि तुम इस बात को किसी से नहीं कहना। ये ज़बरदस्त लाइन है, है ना। तो बाबा भारती खड़ग सिंह से कहा कि ठीक है, ये घोड़ा तुम चुरा लिए, ठीक है ले जाओ, लेकिन ये बात तुम किसी से कहना नहीं कि तुम किस तरह से इस घोड़े को चुराए। तो खड़ग सिंह बाबा की इस बात का अर्थ नहीं समझ पा रहा था। उसे लग रहा था कि मैं चुरा लिया, अगर मैं लोगों को बोलूं या न बोलूं, इससे बाबा को क्या फ़र्क पड़ता है। तो वो पूछ ही लिया, है ना, इस बात को पूछ ही लिया कि बाबा आप ये क्यों कहे कि किसी से ये बात मत कहना। तो बाबा भारती ने इसका स्पष्टीकरण देते हुए कहा कि लोगों को यदि इस घटना का पता चला तो कोई गरीब की सहायता नहीं करेगा। अर्थात जब लोग इस बात को जान जाएंगे कि अपाहिज व्यक्ति बनकर क्या है तुम बैठे थे, तो फिर लोग डर से क्या है ना तो अपाहिज का ना तो गरीब दुखियों का किसी का भी क्या नहीं करेंगे, मदद नहीं करेंगे। और ये तो इस दुनिया के लिए एकदम अच्छा नहीं है, इसलिए तुम जो किए किए, लेकिन ये कहना नहीं किसी से। तो इस बात का फर्क पड़ा बहुत खड़क सिंह के दिमाग पर। उसे लगा कि ये कितना ही सज्जन आदमी है जो अपना घोड़ा चोरी होने के बाद भी दुनिया के बारे में ही सोचता है कि दुनिया के लिए क्या अच्छा है। जो भी हो, दोनों अपनी अपनी दिशाओं में चले गए। लेकिन खड़क सिंह के दिल और दिमाग में बाबा भारती के वे शब्द घूमने लगे कि ये बात किसी से मत कहना। उसने बाबा का घोड़ा लौटाने का निश्चय कर लिया। वो सोचा कि नहीं, ऐसे सज्जन व्यक्ति का घोड़ा हमें नहीं लेना चाहिए, और एक रात चुपके से अस्तबल में घोड़ा बांधकर चला गया। बाबा भारती को अपना घोड़ा पाकर अत्यधिक आनंद हुआ। उन्होंने भी साधुवाद दिया कि अब कोई भी आदमी दीन दुर्बल की मदद से नहीं मुकरेगा। अर्थात ये जो कहानी है हार की जीत, अर्थात पहले बाबा भारती की हार हुई, लेकिन अंततः अंत में सच्चाई की ही जीत हुई। तो बाबा भारती हार कर भी जीत गए और खड़क सिंह जीत कर भी हार गया, लेकिन खड़क सिंह का हृदय परिवर्तन हो गया, यह भी बहुत ही अच्छी बात है। तो इस तरह से इस कहानी सारांश में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, लाइक शेयर कर सकते हैं। चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस वीडियो में मेरे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।